हाँ जी, welcome student in my YouTube channel Punjabi class study. आज के इस वीडियो में आपको शेयर किया जाएगा क्लास ट्वेल्थ के लिए Physics का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पेपर जो कि आपकी पेपर की तैयारी के लिए है। और आज के इस वीडियो में आप आपसे इस ऐसे क्वेश्चन शेयर किए जाएंगे जो कि आपके पेपर के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं और आपको सभी क्वेश्चन के आंसर इस वीडियो में शेयर किए जाएंगे। ये वीडियो काफ़ी लंबी बन सकती है, बट आपको वीडियो को एंड तक जरूर देखना बिना स्किप किए हुए। जेकर आप, आप अपने चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि आपको आगे भी हमारे यूट्यूब चैनल पर ऐसे ही आपको 12th क्लास के रिलेटेड सभी सब्जेक्ट के पेपर विद आंसर्स मिलते रहेंगे। ये आपके पेपर की तैयारी के लिए पेपर है, ठीक है जी, 12th Physics का, और आपको ये जो पेपर है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मिलने जा रहा है। और आज की इस वीडियो में आपको सभी क्वेश्चन शेयर किए जाएंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आपको सबसे पहले एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन है, twelve twenty eighth MCQ type question है, जिसमें से आपको एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन आएंगे और ट्रू फॉल्स आएंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं, आपको एक कल्ले कल्ले क्वेश्चन की आपको आंसर इस वीडियो में बता दिए जाएंगे, तो वीडियो में एंड, एंड पर जरूर बने रहना और चैनल को सब्सक्राइब करो और आपको इस वीडियो को अपने दोस्तों मित्रों तक शेयर जरूर कर देना। और सबसे पहले हम बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन पर क्या है, the law governing the force between electric charge is known as. ठीक है जी, उस इलेक्ट्रिक चार्ज को क्या कहते हैं। और आपको एक डिस्क्लेमर है कि इस वीडियो को जल्दी जल्दी अपने दोस्तों मित्रों तक जरूर शेयर करना, क्योंकि कई विद्यार्थियों के पास यह वीडियो नहीं पहुंचती, तो आप उनसे ये शेयर जरूर कर देना। ठीक है, सबसे पहले हम बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन पर, और हम इस वीडियो में सिर्फ आपको ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं देंगे क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबी बन सकती है, क्योंकि जो आपका जो पेपर है बहुत लेंथी है, तो आपको हम पूरा डीपली नहीं बताएंगे, सिर्फ आपको आंसर आंसर बता दिए जाएंगे इस वीडियो में। ठीक है जी, तो हम वीडियो में वीडियो को एंड तक जरूर बन, बने रहना। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन है, the law governing the force between electric charge is known as. ठीक है जी, उसको इलेक्ट्रिक चार्ज को क्या कहते हैं, इसका आपको आंसर आएगा, इसका आएगा कूलम लॉ। ठीक है जी, कूलम लॉ इसका नोट कर लो आंसर। इसके बाद है हमारा second question, which physical quantity has a unit as newton per coulomb. ठीक है, न्यूटन पर कूलम किसकी यूनिट है, ठीक है, ये आपको बताना है। सेकंड का क्वेश्चन है, बी आंसर इसका है इलेक्ट्रिक फील्ड। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड इसका आंसर है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, the SI unit of electric flux is. ठीक है जी, एसआई यूनिट इलेक्ट्रिक फ्लक्स की क्या होती है, और जिन जिन को पता है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना, हम उनका कमेंट पिन करेंगे और लाइक करेंगे। हम देखते हैं कि कौन जल्दी जल्दी बताता है इस थर्ड का आंसर। चलो हम भी बता देते हैं, इसका आंसर आएगा आपका ये, यानी कि डी ऑप्शन टिक कर लो। इसके बाद है आपका fourth, which of the following is not the mathematical statement of Ohm law. ठीक है जी, इसमें इनमें से ओम लॉ की जो मैथमेटिकल स्टेटमेंट क्यों कौन नहीं है, कौन नहीं है, ठीक है जी, इनमें से बतानी है। जो आपकी ए है ये तो है, ठीक है जी, ये भी नहीं आएगा इसका आंसर। जो सेकंड है ये भी है, जो थर्ड है ये नहीं है, ठीक है जी, इसका आएगा इनमें से, इनमें से क्या है इन्होंने कि जो नहीं है, ठीक है, नहीं है तो सी है इसका ऑप्शन। फोर्थ का ला लो टिक कर लो सी। ठीक है जी, इसके बाद हम बढ़ते हैं फिफ्थ के बल, फिफ्थ कह रहा है Kirchhoff second law is based on the law of conservation of, ठीक है जी, किन किन में से बेस्ड है वो, इसमें आएगा आपका फिफ्थ का आएगा सी ऑप्शन, यानी कि एनर्जी पर बेस्ड है वो, ठीक है जी, इसका आएगा एनर्जी। इसके बाद आपका sixth question, the unit of electric power is, electric power की यूनिट क्या है, सिक्स्थ का आएगा आपका ए, यानी कि वाट है, ठीक है जी। इसके बाद है तो आपका seventh, the value of Bohr magnetron is equal to, ठीक है जी, इसका ए वैल्यू किसके इक्वल है वो बतानी है। इसका आपका है जो सेवन्थ, सेवन्थ का आएगा ए ऑप्शन, यानी कि ये वैल्यू कैलकुलेट करके हम देखेंगे तो ये वैल्यू बनेगी, आपने भी कैलकुलेट करके देख लेनी है और आपका ये आंसर आएगा ए, ठीक है जी। इसके बाद है आपका eighth question, magnetic field at the centre of a current carrying coil is, ठीक है जी, कैरिंग के कौन सी कोयल है जी, ये ये बताना है। इसका एट्थ का आंसर आएगा आपका बी, यानी कि ये कैलकुलेट करके ये आपका आंसर बन जाएगा बी, ठीक है जी। इसके बाद है आपका नाइन्थ, नाइन्थ क्या है, the small angle between magnetic axis and geographical axis at place is called, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, तो इसका आएगा आपका नाइन्थ का आएगा सी ऑप्शन, यानी कि मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन, ठीक है जी, डिक्लाइनेशन इसका आंसर आएगा सी। इसके बाद आपका टेंथ क्वेश्चन है, one tesla is equal to, ठीक है जी, जो वन टेस्ला होता है वो किसके इक्वल होते हैं, वन टेस्ला होता है आपका टेंथ का आंसर आएगा बी, यानी कि जी आएगा ये टेन की रेस पावर फोर गोस, ठीक है जी। इसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है eleventh, what is the SI unit of pole strength, ठीक है जी, SI unit of pole strength की अब हमने एसआई यूनिट बतानी है जो होती है आपका इलेवंथ क्वेश्चन है ये, इलेवंथ का आएगा आपका डी ऑप्शन, यानी कि एम्पीयर मीटर होती है, ठीक है जी। तो उसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है twelfth, what is the expected value of dip at magnetic pole of earth, ठीक है जी, इसकी दसनी है हमने वैल्यू ऑफ डिप दसनी है, तो इसका ट्वेल्थ का आंसर आएगा आपका ए ऑप्शन, यानी कि 90 डिग्री, ठीक है, सॉरी 90। इसके बाद आएगा आपका thirtieth, the angle frequency of cyclotron is independent of, ठीक है जी, इस किसके इंडिपेंडेंट होता है, जो होता है आपका थर्टींथ का आएगा स्पीड से, ठीक है जी। इसके बाद है next question, the dimension of magnetic field are, ठीक है जी, डायमेंशन होता है जो मैग्नेटिक फील्ड का वो क्या होता है, जिसमें से हम उस फार्मूले को पुट करते हैं, वो आएगा आपका फोर्टींथ का आंसर आएगा सी, यानी कि जी, ठीक है जी। तो जल्दी जल्दी वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जेकर चैनल पर फर्स्ट पर टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपको हमारे चैनल पर ऐसे ही आपको एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेगी, ठीक है जी। तो हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है fifteenth, Ampere circular law is, ठीक है जी, एम्पियर सर्कुलर जो लॉ है वो क्या है, ठीक है जी। फिफ्टींथ का आंसर आएगा आपका ए, यानी कि ये, ठीक है, ये वैल्यू नोट है कर लो, ए इसका आंसर है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि Sixty and the pole strength of a bar magnetic, ठीक है जी, magnet which when it is cut into two equal pieces transfer to its length becomes, की बन जाती है वो, वो बताना है क्या बन जाती है, हाफ बन जाती है, डबल बन जाती है, सेम बन जाती है या नन ऑफ दीज बन जाती है, ये हमने बताना है। ये सिक्सटीन्थ का आंसर आएगा आपका, यानी कि सेम बन जाती है, यानी कि ऐसी होती है जो सेम ही आएगा ना, ठीक है जी, इसका आएगा सेम, चलो इसका आ गया आपका सी ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेवनटीथ, ठीक है जी, सतारवा क्वेश्चन है आपका Lenz law is conservation of a law of a conservation of, ठीक है जी, तो इसका बताना है आपका जो सेवेंटी क्वेश्चन है सेवन, ठीक है जी, सेवेंटीथ इसका हैगा आपका एनर्जी, ठीक है जी, सी ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका eighteenth, a transformer works on the principle of, ठीक है जी, और ट्रांसफार्मर जो वर्क करता है ऑन द प्रिंसिपल ऑफ, किस प्रिंसिपल की बिहाफ पर जो ट्रांसफार्मर वर्क करता है, इसका एटीएंथ का आपका आंसर आएगा म्यूचुअल इंडक्शन के बिहाफ पर जो वर्क करता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका nineteenth, the SI unit of mutual induction is, ठीक है जी, ऐसा यूनिट बतानी है आपकी म्यूचुअल इंडक्शन की क्या होती है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी को अपने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मानकर चलना है, क्योंकि ये जो हमने इस वीडियो में क्वेश्चन लिए हैं जो वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए होने वाले हैं। आपको ये क्वेश्चन आपके फाइनल के पेपर के लिए भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो वीडियो को एंड तक जरूर बने रहना। इसके बाद है आपका नाइनटीथ, नाइन्टी का आएगा हेनरी, ठीक है जी, हेनरी इसकी यूनिट है। तो इसके बाद नाइनटीथ, इसके बाद ट्वेंटीथ क्वेश्चन है आपका, ट्वेंटी क्वेश्चन कह रहा है frequency of the visible light is of the order of, ठीक है, ये फ्रिक्वेंसी होती है विजिबल लाइट की, उसकी ऑर्डर क्या होता है, तो आपका ट्वेंटी का क्वेश्चन आंसर आएगा आपका डी ऑप्शन टिक कर लो, ठीक है जी। इसके बाद आएगा आपका twenty first, ultraviolet ray are used, ठीक है जी, अल्ट्रा वे अल्ट्रावायलेट जो रेज होती है वो किसके लिए यूज़ की जाती है, जो आएगा इसका आंसर ट्वेंटी फर्स्ट का आएगा डी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव, ये सभी के लिए यूज़ की जाती है, ठीक है, ये नोट कर लो, इसका आएगा आपका डी ऑप्शन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है twenty second, which E M wave has maximum energy, ठीक है जी, आपको बताना है कि ये किसकी मैक्सिमम एनर्जी है, किस ई एम वेव से बताई गई है ये, इनमें से किसकी एनर्जी जो है सबसे ज़्यादा मिनिमम है, सॉरी किसकी सबसे कम है एनर्जी, ठीक है, मिनिमम बताया गया है इनमें से, तो इनमें से आपका आंसर आएगा ट्वेंटी सेकंड का, इसका आएगा रेडियो वेव्स की एनर्जी जो है सबसे कम है, ठीक है जी, इसका आएगा ई ऑप्शन। इसके बाद आएगा आपका ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी थर्ड है the electromagnetic waves which are used for LASIK eye surgery are, क्यों क्या होती है वो, ठीक है जी, विजिबल रेज होती है या माइक्रोवेव्स होती है या अल्ट्रावायलेट रेज होती है या वाई रेज होती है, इसका आपका आंसर आएगा सी, यानी कि अल्ट्रावायलेट रे होती है वो, तो इसका ये टिक कर लो। इसके बाद आपको जो ये कंप्लीट हो रहे हैं ट्वेंटी थ्री तक हो रहे हैं आपके एक नंबर के एमसीक्यू टाइप। इसके बाद आ रहे हैं आपको ट्रू फॉल्स, ये भी करवाए जाएंगे आपको ट्रू फॉल्स, जैसे कि फर्स्ट ट्रू फॉल्स है।
एल लिव इसकी वैल्यू यही होती है, ठीक है, इनमें से बताना है। ये बिल्कुल आपका है जो राइट है आंसर, यानी कि इसका आ गया ट्रू। तो आपका जो फर्स्ट है इसका आएगा ट्रू। इसके बाद सेकंड है the electric and magnetic field is an electromagnetic wave are related by, ये वैल्यू बताई गई है, तो इसका आंसर है आपका फॉल्स, यानी कि रिलेट नहीं करती, फॉल्स है इसका। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है true false, Gauss law for magnetism state that the net magnetic flux through any closed surface is always zero. क्या वो ऑलवेज जीरो होता है? हाँ जी, ये बिल्कुल राइट आंसर है, यानी कि इसका ट्रू आंसर आ गया। इसके बाद आपका है last second question, among commonly available material steel is preferred over soft iron to make a transformer. ठीक है जी, वो प्रेफर करता है, तो इसका जो आंसर है जो फॉल्स है, यानी कि वो नहीं करता। तो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्थ। फिफ्थ क्या कह रहे हैं, welders use special glass goggles face mask with glass window to protect their eyes. हाँ जी, ये बिल्कुल करेक्ट है। जब भी आप देखते होंगे कि जो वेल्डर होते हैं, जिनके पास वेल्डर मशीन होती है, जब वो किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट पर पर वो यूज़ करते हैं तो वो अप, अपने फेस को प्रोटेक्ट करने के लिए वो गॉगल्स डालते हैं और आप वो आप उनके हाथ में जो होते हैं ग्लव्स होते हैं और फेस मास्क डालते हैं। तो इसका बिल्कुल ट्रू आंसर है। ठीक है जी, ऐसे ही हमने ये कंप्लीट करवाए हैं आपको। 23 आपके एमसीक्यू थे और 5 वो थे ट्रू फॉल्स, तो आपके ये टोटल हो गए हैं twenty eight twenty eight question का जो आप आपको हमने 28 नंबर का जो पेपर करवा दिया। इसके बाद आएंगे आपको बड़े क्वेश्चन दो दो नंबर वाले और इसके भी बड़े क्वेश्चन जो उसका आपको पार्ट है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में दिया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है पार्ट टू का, उसमें हमने हमने आपको बड़े क्वेश्चन करवाए गए हैं। ठीक है जी, इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं और आपको नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और पिन्ड कमेंट में वो लिंक पिन किया गया है इस वीडियो का सेकंड पार्ट, वो जल्दी जल्दी उसको जाकर देखें और उसको शेयर ज़रूर कर देना। और जेकर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर करना। और यदि आपको इस पेपर का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको हमारे Telegram Group पर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है Telegram Group का। उस उस Telegram Group पर आपको सभी पीडीएफ मिल जाएंगे सभी पेपर्स के। ठीक है जी, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।